बिसमिल्लाहिर रह्माद रहीम असलाम अलेकुम प्यारत हमाद आपको ख्याम्द कहता है आज किस लेक्चर में हम इनिशाला पार्णशिप अकाउंटिंग में 41.10 A को सॉल्व करेंगे तो चिले स्टॉर्ट करते हैं क्वेचन है हमारे पास कि Scott and Joplin are in partnership to share profits in the ratio the share profits in the ratio score 70% and Joplin 30% the following tribalance was extracted at at 34 december 2017 so हमारे पास data given अपके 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 कि में अकोस्ते सेट, motor vehicle has cost asset provision for depreciation up to 35 december 2016 नेक्स में हमारे पास closing inventory है 2016 हमारा दूकरांटी है 2017 है 30 December 2017 हमारे पास जो inventory यहां पे गिवन है 30 December 2016 के इक हमारे पास ओपिंग फॉक है। हमआरे पास औपास नाबिल्टी से ऐंक एक है इसके बाद रूपंट काउंट एक पार्ण लिम्हांत के हमारा पास करने न पास क्योंट करते दोटेट एक। current account प्रक्राइल को व्यवालनस इससा से, फिर फेक्ट अपिल अकाउंट प्रेक्ट आपशे लिए. इसके लावा साथ साथ राइंग बता ही पिया, पुछ हमेरे पास से रहे है. तो इन्वेंटरी श्रॉक हमारे पास अजस्मेंटरी श्रॉक है तो हमें बते हैं इसका डबल फैक्ट होता है एक तो यह सीजेस में जाता है उसके लब बेल शीट में आज है ऐसे रिकॉर्ड किया जाता है अजस्में आप लोग अच्छे चांट कर चुके है तो यह सीम वैसे ही है जैसे कि आप लोगों ने किया है बस थोड़ा से इसमें चेंज कहां पर आएगा कि जब पार्शिप का जो प्राफिट होगा उसकी अप्रपरिशिन जब करेंगे वह थोड़ा से एक पोर्शन चेंज ह जब आप लोगों ने अच्छांट किया हुए अफिस एक्सपेंस पेबल अक्सपेंस हमारे टूड़ अट्स पर टिके अम आप अप्रफिस पैंसे इनको एड करेंगे इंक फ्रेवल में जाकि जब कि जब बलेशिट में जाएंगे तो आप यह जाएंगी तर्ड तो वहां पी हमारे पहले से मौजूद है उसको एंड करेंगे उरा इंट करेंगे इंट ऐसे को एकञिट में Sedumid उसके बारे चार्ज इंत्रस्स्टन रॉइंग तो इसके अगर एंट्रि की बात करें तो इन्ट्री बने गी रॉइंग काउंट आवैट एक यह एक तो यह ब्लेसी पर जाया गा तो द्रॉइंग में आड होगा कि लावा ट्रॉइंग मैंड होके अम कैटल मेंस करते हैं सबसे पहले अगरिक बात की जाए नेट सेल जब आए कि तो इसमें रिटर्ट पर चेज़ और अगर किस्टम के डार एक्स्टम के डार एक्स्टम के तो पर चेज में आड करेंगे क्यों रिटर्ण होगी पर चेज तो उसको लेस करते हैं उसके बाद और अपनी स्टम के दोनों को अगर आड करेंगे हमारे पास उश्टम करेंगे तो पर बांखी हमारे पास सेज्टम आयागा तो अगर net profit पाएगा तो उसमें हम फिर बाकी जितनी पर adjustment है production account partners में और खाड़ी को रेशोर को share कर देंगे अगर किसी किसे इंट्रस्ट्न capital है इंट्रस्ट्न ब्राएंगे तो उसको फिर यहाँ पर adjustment करेंगे उसके साथ से liabilities में सबस्के पहले कि capital accounts हमारे आ रहे है current accounts यह से इंट्रस्ट्न ब्राएंगे करते हैं और हमें पता है कि अगर एक सिक्सम के salary इंट्रस्ट्न capital या उसको share of profit इंट कर लिया जाएगा उसमें इसे इंट्रस्ट्न drawing को minus कर देंगे उस तरह से बाकि अगर किसी किसम के non current liability या current liability तो उसको record करेंगे अगर तो assets and liabilities and equities का total equal होगा तो balance sheet हमारे ठीक है otherwise पर कहिना है कि हम दे mistake होगी तो तिलिए start करते है question को हमारे पास question है इसमें इसमें सेल कीवन है इसमें सेल हमारे पास 180,400 question में हमारे पास किसी किसम के सेल रिटर्न नहीं थी अगर होती है तो हम उसमें से माइनस करें सेल है हम इसको record करेंगे कि सेल हमारे पास आ रही है तो यह जाया है यह net sale है हमारी सेल को record करेंगे माइनस करते है तो sales सेल में से लेस करतें CGS में opening stock record किया जाते है तो opening stock inventory is 34 December एक हमारे पास opening stock को हमितों हमें सेल कर लिया तो opening stock CGS में record करते हैं उसके बाद इसमें purchases को add करना है तो purchases पर चेजिस हमारे पास ना तो रिटर्ड न है उसलिए हम जस्को नेट पर चेज है हमारे तो यहां पर रिकॉर्ड करते हैं कि हमारे पास अब पर चेजिस आ रही है अगर हम एड करें दोनों को उपनिक प्लस पर चेजिस तो इनका जो टोटल होगा इसका अगर सम किया जाए तो इनका जो सम है इसको आफिलेबल पार सेल कहलाएगा तो दोनों को एड कर लें और इसमें से लएस करना हमने क्लोजिक फ्रउक फ्रउक हमें प्रस मिलेगा तो अबर्श्मेंट को चेक करते हैं तो वहां पर हमारे पर पर फ्रॉदिंग इनवेंटि मोजूद है प्रटी वन थाज़न थाजन तरी व्रॉट्वेल उसको रपाड करते हैं हमाने पास सब्सक्राइब MRS सब्सक्राइब इसमें मैंने और बागी समया था जाद है जाद को CTS की figure कम है तो बात जो difference होगा वो GP कहलाएगा sale minus CTS तो यह GP आगए अब GP में से हमने इतने भी हमारे expenses होंगे सारे के सारे हमने minus करने हैं तो अब हम देखते हैं कि हमारे पास total expenses कितने हैं तो expenses को record करते हैं अब हमारे पास सबसे पहले आ रहे है सेलरी को record करते हैं सेलरी हमारे पास है total 27,400 हमारे पास salary की figure आ रही है हमारे पास salary total to figure 27,400 तो मुसको record करेंगे 27,400 नेक्स आगे चेक करें तो office expenses का हमारे पास total आ रहे है 2130 तो office expenses 2130 इसकी adjustment है तो हमने इसको इसमें adjustment को add करेंगे तो plus outstanding हम इसमें plus करेंगे outstanding expenses को add करेंगे outstanding expenses की adjustment है वो है 240 हम add करेंगे next हमारे पास आगे चेक करें तो उसके बाद discount loud discount loud की value है 312 तो discount loud discount loud is discount loud 312 तो discount loud के रहावा यहां पे हमारे पास कोई और expense नहीं है तो पी एक नदर अगर adjustment को देखेंगे तो आपे depreciation है तो depreciation को record करेंगे तो को करेंगे को करेंगे तो depreciation हम दो record करनी है balances for depreciation या provision for depreciation विसे के लिए यह depreciation है तो depreciation on तो depreciation on motor vehicle motor vehicle पर depreciation record करनी है हमने motor vehicle की cost 21,400 तो motor vehicle की value है हमारे पास 21,400 और multiply हमने करना है देखने के हमारे पास total rate है इसका 25% 25 divided by 100 इसको हम calculate करते हैं 21,400 multiply करेंगे 25% के साथ इसी तरह से cost पर हमने दोबारा से इसके लावा depreciation है आफिज अक्यूमेंट के उपर depreciation है हमारे पास 20% तो हम देखते हैं कि हमारे पास office equipment की value कितनी है तो office equipment हमारे पास जो आ रहे है वो 9200 है 9200 के उपर 25% हम depreciation चार्ड करनी है 9200 multiply by 20 divided by 100 9200 और 20% इसके लावा और कुछ नहीं है तो फिर हम इसका करते है total ताके check करें कि हमारे पास total expenses कितने हैं तो sum कर लेते हैं इतने भी expenses है हम उनको add करेंगी यह हमारे पास available तो यह हमारे पास total expenses आगे तो gross profit greater है जबकि expenses हमारे कम है तो फिर पाकि हमें profit होगा check करते है total profit कितने EP EP में से minus कर देंगे हम total expenses बाके 935 दर हमें net profit होगा तो जब net profit आ जागे तो हम यहां पर इसके नीचे इसके नीचे भी start कर सकते हैं या लेता से अगर profit and last professional account बलाना चाहें open करना चाहें तो अलग से profit and last professional account बलाना चाहें है तो यहां पर interest on drawing को add कर लेते हैं तो interest on drawings add करते हैं तो हमारे पर जो partners हैं तो two partners Scott and Joplin है तो स्कॉर्ट and Joplin Scott and Joplin तो interest on drawing यहां पर rate है interest on drawing बल्के खुद बता दी हैं दोनों को अगर add करें तो बनते हैं टोटल 500 तो हमारे पास आजाएगा टोटल 500 500 add कर लेते हैं तो 500 को अगर add कर जाए net profit में तो यह हमारे पास फिर बनेगा 9850 इसमें से हम reduction करेंगे interest on capital तो less करने इसमें से interest on capital interest on capital इसको हम जो minus करना है Scott and Joplin interest on capital का rate हमारे पास 5% तो interest हमें जो capital counts हों के उनके record करें capital count हमारे पास 50,000 20,000 5% rate से कर अप्लाए करें तो 50,000 का 5% तो 50,000 का 5% तो 50,000 का 5% तो 50,000 का 5% तोटल कर लेते हैं यह बने का 3500 interest on capital जब minus करेंगे जब minus किया जाएगा तो 9850 minus interest on capital 6,350 यह हमारे पास बाकी रकम बचाएगी जो कि share of profit है अगर बाकी दो profit होगा उसको हम rate से करेंगे यहां पर allocation करेंट करेंगे यहां पर allocation करेंट होने पताया है हमें तो वह करेंगे दिशिये property ratio 70% 30% 70 and 30 करेंट से करेंगे तो 70% and 6,350 यह हमने calculate करना है 30% यह हमने calculate 30% and 6,350 का 70% and 6,350 का 30% तो दोनों को अगर add किया जाए तो यह हम value आने चाहेंगे तो जब allocation हो जाएगे तो बाकी हमारे पास किसी समगा कोई balance नहीं पचाएगा next आगे balance sheet को start करते हैं तो balance sheet में सबसे पहले non current assets को regard किया जाते है तो इसमें हमारे पास एक तो आ रहा है office equipment and motor vehicles तो record करते हैं इसको हमारे पास आ रहा है office equipment office equipment office equipment की actual cost है 9200 office equipment हमारे पास total जो आ रहा है 9200 9200 में से हम less किरते हैं इसमें से minus किया जाएगा provision for depreciation को minus करेंगी तो आप देखें हमारे पास एक पर भी आप यह तो टाइप की है एक तो पहले से आ रहा है यह जा रहा है आप तो थेश्ट पर डिसमबर तो यह हमारे पास आप तो किमार की बज़ों बच्षीजिन की बच्षीच्ट है आपिए प्रीपशेट हचुके है क्र Lex 우리 ऐखर्ण के लिए और क्फीरद को एकडिवार किया जाए तो देखें कर अगर इंगर 9600 प्लस 1840 यह total हमारे पाँ पाँ देप्सेशन हाजी तप्सेशन 9200 इसमें से less करेंगे प्रफेशन को next हमारे पाँ motor vehicles at cost है motor vehicles at cost इसमें से less करेंगे provision और depreciation तो इसकी जो depreciation बन रही है पहले से depreciation ने 12800 की तो 12800 और इसमें से हम add करेंगे current year की depreciation की depreciation को चेक किया जाए किसनी बनती है वह थे हमारे पास 5350 तो प्लस 5350 actual value नहीं लिखी हमने actual value को record करते है वह की 2400 और हम देखते हैं की बात ही हमारे पास 12800 प्लस 5350 तो यह हमारे पास total depreciation आ चुकी है उसके बाद हम check करेंगे तो 21400 माइनस 18150 इसके लावा और को non current asset हो और कोई non current asset नहीं कोई और fix asset नहीं है हम इनका पर total कर लेते हैं प्लस 3250 उसके बाद current assets है current assets को record करते हैं सबस्के पहले हारी inventory तो inventory याने की closing swap हमारे पास closing swap है 41312 तो 41312 उसके लावर debtors या account receivable तो यहां पर देखते हैं हमारे पास debtors है account receivable given है 41940 evaluate तो अब इसको record करते हैं debtors याने के account receivable 41490 prepared expense अगर एक system का हो कोई नहीं अपना यह investment में था लेकिन हमारे पास accrued है वह liability है तो prepaid expenses कोई नहीं हमारे पास इसको reward नहीं करेंगे इसके लावाद देखें तो यह और asset हो हमारे पास cash at bank cash hand दोनों मौजबूत हैं cash at bank की जो value है उसको देखें तो 21 की हमारे पास cash at bank 2118 2118 2118 और इसी तरह से cash in hand cash in hand की जो value है हमारे पास हुआ 317 cash in hand 317 इसके लावा और asset check करें तो और कोई asset हमारे पास पास नहीं तो फिर हम इसको add कर लेते हैं तो is equal to sum formula लगाए तो sum और इसको drag कर लें यह आगे हमारे पास total assets current is equal to non current asset plus current assets दोनों को add कर लें तो हमारे पास 92697 total assets है अब लबरेटरी हम नहीं चेट करने हैं तो हम पार्णर के नेम सबसे पहले record करते हैं Scott & Chaplin तो 50,000, 20,000 capital account इनके 50,000 and 20,000 add करें तो total बनता है हमारे का 70,000 और current account partners के Scott & Chaplin Mr. Scott & Mr. Chaplin नहीं है तो इसको less करते हैं करते हैं balance opening balance हमारे पास आ रहें 15 December 2017, 15 December 2017 current account opening balance 7382 Mr. Chaplin का balance है हमारे पास 7009, 7009 इसके लावा salaries हमारे पास question में salaries नहीं है अगर होती था हम add करते हैं माइनस करने हैं इसको नहीं है होगर होती था हम इसको add कर लेते इसी तरह से interest and capital हमारे पास हैं तो हम इसको record करते हैं के interest and capital है कितना interest and capital हमारे पास है यहां पर यह बहुत है इसी तरह से interest on capital Mr. Joplin के लिए रिकॉर्ड करेंगे Joplin के interest on capital है 1000 को हम दे रिकॉर्ड कर लिए है share profit दोनों का profit कितना कितना है उसको भी रिकॉर्ड करना पड़ेगा तो add करते हैं share a profit if here a profit हमारे पास है और add करते हैं share a profit Mr. Joplin के लिए वो है 1905 और 1905 तो हम दोनों को add करते हैं और यह हम total करते हैं balance यहां पर इसमें से less करने हमने interest on drawing तो check करें कि हमारे पास interest on drawing है कितनी interest on drawing की value हमारे पास आ रही है 300 & 200 तो 300 & 200 तो 300 & 200 तो इसके लाबा drawing की value रुकार करनी तो drawing हमारे पास 70,500 & 16,000 तो इसके बाद total किया जाए माइनस किया जाए तो यह हमारे पास loss आ रहा है मतलब इसमें debit balance अगर हम account बनाएंगे तो debit balance आ जाए तो दोनों का debit balance यहां पे score जापलें का current account रहा है हम देखतें कि total हमारे पास debit balance के loss कितना है plus this score loss हो गया अगर non current liabilities रहें कितनी कोड़कों सी वो check करेंगे अगर हम हमारे पास non current liabilities जाए कि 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 कोई long term liability हो तो question में ऐसी कोई liability नहीं थी हमारे पास तो हम इसको record नहीं करते इसको skip कर देंगे account table हमारे पास आया 3216 तो 3216 3216 इसके लावा देखेंगे अगर कि कोई और expense हो हमारे पास तो आप चेक करते हैं अगर कोई और liability हमारे पास आ रही है तो उसको record करेंगे account table हमारे पास आ गया 3216 तो इसके लावा कोई और liability हो यहाँ ट्राइबस पर कि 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 कोई और liability नहीं लग रहे है इसके लिए के नज़र अगर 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 डालने तो वहाँ पर हमारे पास office expenses और outstanding outstanding office expenses को टुड़ करेंगे outstanding office expenses 240 तो टुड़ कोई करते है 240 और इनका करते हैं sum तो देखेंगे total liability कितनी आ गयी है इसके बाद हम करते हैं तो इसके बाद के हम करते हैं यहां पर तो टोटल कुटीज और लिए को कलिए करने के लिए sum तो अब को एड़ कर लें तो लिए हमारा पास बाकी बचेगा 92697 तो यहां पर भी आ रहे है 92697 आप लोगों ने इसको अंट्स्टेंट किया हो गया आप लोगों को चाहिए आप लोगों को तो हम पर रक है वह है question number 9 question number 9, 10, 11, 12, 13 तो यह बाकी question सेम इस तरह से हैं इसको आप लोग try कीजिएगा अगर किसी किसम को को problem हो तो आप लोगों इसक्स कर सकते हैं तो इंशाला हम बिलेंगे next lecture में तब तक के लिए Allah अफेस